नमस्कार स्टूडेंट्स, Nishant eAcademy में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि मैंने पहले बोला था कि एक strategy से रिलेटेड एक वीडियो आएगी जहां मैं आपको cbse assistant secretary admin cadre इस पोस्ट के लिए अगर आप प्रिपेयर कर रहे हो तो बहुत कम समय में ऐसा क्या अप्रोच लेकर के आप चलोगे जिससे आपका सिलेबस अच्छे से फिनिश हो जाए। ठीक है, ये वही वीडियो है जिसका बहुत सारे बच्चे वेट कर रहे थे। इस वीडियो के साथ एक गिफ्ट भी है। पिछले बार सिलेबस जो मैंने अपलोड करा था, आप सभी को जो सिलेबस की वीडियो दी है उसमें दो तरह की चीज़ें मिसिंग थी। एक जिसके लिए बच्चों ने बार-बार मुझे कहा कि जो जनरल अवेयरनेस का आपने टॉपिक सर मेंशन करा है कि हिस्ट्री पढ़ना है, पॉलिटी पढ़ना है, इकोनॉमिक्स पढ़ना है, लेकिन इसके अंदर हमें कौन-कौन से टॉपिक्स कवर करने हैं जो ज़्यादा रिलेवेंट है, क्योंकि अगर देखा जाए तो सिलेबस तो बहुत ह्यूज है ना, अगर लेकर के बैठोगे तो कभी ख़त्म ही नहीं होगा। तो इसके साथ साथ मैं आपको वो पीडीएफ भी दूंगा जहाँ पे हर एक टॉपिक जो आपको कवर करना है वो डिफाइंड करा है मैंने। ठीक है, इसके लिए सिंपली आपको क्या करना पड़ेगा, Nishant eAcademy Telegram channel और Nishant eAcademy WhatsApp group को ज्वाइन कर लीजिए। आपको वहाँ पे मैं ये पीडीएफ शेयर कर दूंगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। और जिन्होंने Tier 1 का कोर्स परचेज़ करा है इस पोस्ट के लिए, इस एग्ज़ाम प्रिपरेशन के लिए, तो उस पोस्ट पे ऑलरेडी मैंने एक मॉड्यूल पीडीएफ अपलोड करा है जहाँ पे मैं आपको वो पीडीएफ अभी दिखा भी दूंगा, जहाँ पे मैंने सारे टॉपिक्स मेंशन करे हैं और साथ में ये भी बताया है क्या-क्या अभी तक अपलोड हो गया है आपके कोर्स में और क्या-क्या अपलोड होना बाकी है। ठीक है, अच्छा, ये strategy वीडियो उन लोगों के लिए नहीं है जो सीएसई का पूरा सिलेबस ख़त्म करके बैठे हैं। ठीक है, क्योंकि हो सकता है कि ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट होंगे जिन्होंने सीएसई को टारगेट करा है और इवन एक दो बार हो सकता है प्रीलिम्स क्वालिफाइड हो, मेंस भी क्वालिफाइड हो, और उन्हें लगा कि नहीं चलो उसी के रिलेवेंट यहाँ पे भी पोस्ट मिल रही है तो इसे भी भर देते हैं। तो चूंकि they are very smart, तो उन्हें इस strategy को फॉलो करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये strategy की वीडियो उनके लिए है जिनका सिलेबस फिनिश नहीं हुआ है, ठीक है, जिन्हें पता है कि पढ़ना क्या है, क्योंकि मैं मेरे से जुड़े हुए हैं तो उन्हें मालूम हो गया होगा कि ये सारी चीज़ें कवर करनी है, लेकिन कैसे कवर करनी है इतने कम समय में ये नहीं पता। तो उनके लिए ये वीडियो रामबाण है। अगर अच्छे से चीज़ों को समझोगे तो चीज़ें बहुत अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाएंगी। यहाँ मैं आपको कोई शेड्यूल नहीं दे रहा, कोई मैं आपको टाइम टेबल नहीं देने वाला कि आपको 8 घंटे करके पढ़ना होगा, आपको 10 घंटे करके पढ़ना होगा, 12 घंटे कर-, करके पढ़ना होगा। इस तरह की चीज़ें मैं नहीं प्रोवाइड कर रहा क्योंकि ये आपका काम है। आपकी स्ट्रेंथ होगी, कुछ वीकनेस होगा, आप अपने अकॉर्डिंग चीज़ों को डिफाइन करिए कि आपको करना कैसे है। ठीक है, क्या करना है, वे क्या होना चाहिए, वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। ठीक है, तो बिना विलंब किए स्टार्ट करते हैं इसे।
सबसे पहले कुछ कॉमन डाउट्स लेते हैं, ठीक है। जो सबसे पहला पॉइंट स्टूडेंट्स ने पूछा है वो ये पूछा है कि एग्ज़ाम डेट कब होगी इसकी, ठीक है। तो याद रखना कि Tier 1 की एग्ज़ाम डेट जून एंड तक आ सकती है, मतलब जून एंड में Tier 1 का पेपर हो सकता है, जून एंड के बाद भी हो सकता है, लेकिन उससे पहले होने के चांसेस बहुत कम है, क्योंकि जून के फर्स्ट वीक में इलेक्शन ख़त्म होगा, फिर कुछ समय तक इस पर गुफ्तगू चलेगी और फिर चीज़ें डिफाइंड करी जाएगी सीबीएसई के द्वारा कि हाँ भाई अब एग्ज़ाम लेना चाहिए cbseassistantsecretary admincadre का, ठीक है। तो जून एंड मान के चलना है आपको, तो जून एंड यानी कि अप्रैल देखो तो पूरा है, ठीक है, उसके बाद मई है, उसके बाद जून के कुछ दिन आपको मिलेंगे, तो ओवरऑल आप मान के चल सकते हो ढाई महीना महीना या 75 डेज़ के आसपास का समय है, ठीक है। इससे ज़्यादा भी हो सकता है लेकिन इससे कम नहीं मिलेगा आपको, ठीक है। तो ये हो गया आपका Tier 1 का एग्ज़ाम डेट। बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं कि Tier 2 का टाइम क्या होगा, क्या Tier 1 के साथ होगा? तो जैसा कि नोटिफिकेशन में मेंशन है कि Tier 1 क्वालिफाइड स्टूडेंट जितने होंगे उनमें से one is to ten ratio को लिया जाएगा Tier 2 के लिए, ठीक है। और फिर जो Tier 2 में क्वालिफाई करेंगे फिर उसके बाद वन इस टू फाइव के रेशियो में, ठीक है, इंटरव्यू के लिए स्टूडेंट्स को बुलाया जाएगा। यानी Tier 1 के बाद Tier 2 होगा। कितने दिन के बाद ये नहीं पता किसी को, लेकिन Tier 1 का जब रिजल्ट आ जाएगा उसके बाद एटलीस्ट आपको 20 से 1 महीने का मिनिमम समय मिलेगा, मतलब 20 डेज से 1 महीने का। तो बहुत सारे बच्चे ये कह रहे हैं कि क्या Tier 1 और Tier 2 को साथ लेके चलना पड़ेगा? तो बिल्कुल चलना पड़ेगा, आपके पास ऑप्शन नहीं है, ठीक है। क्योंकि अगर आप सीरियसली प्रिपरेशन कर रहे हैं इस एग्ज़ाम को, इस एग्ज़ाम को टारगेट कर रहे हो कि नहीं मुझे इस एग्ज़ाम को निकालना ही है एनी how, तो आपको उस सिचुएशन में Tier 1 और Tier 2 दोनों को साथ में लेके चलना पड़ेगा, ठीक है। और चलोगे तो बेटर भी है, ठीक है। अब एक डाउट जो सबसे ज़्यादा बार पूछा गया है मुझसे कि क्या हिंदी को स्किप किया जा सकता है? तो याद रखना हिंदी से 15 क्वेश्चंस होंगे और ये 30 मार्क्स कैरी करेगा। तो अगर आप इतने इफ़िशियंट हैं कि आप इन क्वेश्चंस का मेकअप किसी और पार्ट से कर सकते हो Tier 1 के, चाहे आप इंग्लिश का पार्ट हो गया या फिर फर्स्ट पार्ट है पार्ट 1 जिसके अंदर जीए है, करंट अफेयर्स है, आप वहाँ से कवर कर सकते हैं, कंप्यूटर से कवर कर सकते हैं। मतलब एटलीस्ट कम से कम आपको इन 15 क्वेश्चंस में 10 क्वेश्चंस को मेकअप करना पड़ेगा बाकी जगहों से। अगर आप कर सकते हैं तो यस आप इसे स्किप कर सकते हो, लेकिन अगर आपका हिंदी तो वीक है ही, इंग्लिश भी वीक है, जीए भी वीक है, अर्थमेटिक वाला पोर्शन भी वीक है, कंप्यूटर भी वीक है, तब तो आपको उस सिचुएशन में हिंदी को लेकर के चलना पड़ेगा, ठीक है। एक डाउट था कि arithmetic and numerical ability and DI को स्किप किया जा सकता है कि नहीं, तो चूंकि यहाँ पे 30 क्वेश्चंस हैं और इसका वेटेज हो गया 60 मार्क्स का, तो बहुत मेजर रोल प्ले करेगा ये, 60 मार्क्स बहुत मायने रखता है। तो आप किसी भी कीमत पे arithmetic and numerical ability and DI को स्किप ना करें, क्योंकि बहुत सारे बच्चे होंगे जिन्होंने एसएससी सीजीएल क्रैक करा होगा और कुछ ऐसा चाहते होंगे अपने लाइफ में जिससे वो और अच्छे पोस्ट पे रिक्रूट हो सकें। तो ऑब्वियस है उन्होंने ये फॉर्म फिलअप करा होगा, सिर्फ आपने तो देखा नहीं होगा कि जो सिंपल ग्रेजुएट है भाई भर दो। ऐसे भी बच्चे होंगे जिन्होंने एसएससी सीजीएल क्रैक करा होगा, ठीक है, और उनके दिमाग में होगा कि यार कुछ अच्छा मिलता लाइफ में, और उन्हें अचानक से ये वैकेंसी दिख गई। कॉन्फिडेंट तो होगा ही प्लस में कि उन्होंने एक पेपर क्लियर करा हुआ है अपने लाइफ में, तो उसी बिहाफ पे लगे होंगे, तो उनसे आप पंगा नहीं ले सकते arithmetic and numerical ability and DI में, ठीक है, क्योंकि उनका बेस्ट होता है, ठीक है। अगर बैंकिंग वाले स्टूडेंट हुए तो उनसे भी आप पंगा नहीं ले पाओगे, ठीक है। तो इसीलिए इसे स्किप नहीं करना है, इसे लेके चलना है। एक और डाउट जो पूछा गया है वो ये पूछा गया था कि Tier 2 का लैंग्वेज सर इंग्लिश, हिंदी या दोनों लेके चलना है, मतलब कैसे करना है। कुछ बच्चे ये कह रहे थे कि सर क्या part one, part two and part three को इंग्लिश में लिखा जा सकता है और पार्ट 4 को हिंदी में लिखा जा सकता है क्या? नहीं भाई, ऐसा नहीं किया जा सकता। एक्चुअली क्या चल रहा था उनके दिमाग में ये मैं बता दूं। अब चूंकि Tier 2 का जो है वो पार्ट 4 जो है उसके अंदर ऐसे पूछा जा रहा है, ठीक है, तो जो हिंदी मीडियम वाले स्टूडेंट्स हैं उन्हें प्रॉब्लम ये हो रही है कि पार्ट 1, पार्ट 2 और पार्ट 3 इनका कंटेंट हिंदी में बहुत कम जगहों पे अवेलेबल है, ठीक है, बहुत कम जगहों पे रिलेवेंट कंटेंट अवेलेबल है। तो दिमाग में ये होगा कि चलो इसे इंग्लिश में प्रिपरेशन कर लेते हैं, बाकी एटलीस्ट कम से कम ऐसे वाला जो पोर्शन है उसे तो हिंदी में लिखेंगे। तो ऐसा नहीं हो सकता। आपको या तो पूरा का पूरा पेपर हिंदी में देना पड़ेगा या पूरा का पूरा पेपर या फिर पूरा का पूरा पेपर आपको इंग्लिश में देना पड़ेगा, ठीक है। तो ये कुछ कॉमन डाउट्स थे जो मैंने क्लियर करे। strategy का मतलब होता है कि आप उन जगहों पे वर्क करें जहाँ पे आप वीक हैं और उन जगहों पे थोड़ा सा कम वर्क करें जहाँ पे आप स्ट्रांग हैं, ठीक है, ताकि आपका ओवरऑल एक 360 डिग्री वाला प्रिपरेशन हो सके, ठीक है। ये रामबाण है भाई, इसे अच्छे से समझ लेना। अगर ये समझ में आ गया कि इसके अंदर है क्या, तो क्या-क्या दाव पे चलने हैं इस युद्ध में, वो समझ में आ जाएगा। और जहाँ साम दाम दंड भेद की कला आपको आ गई, वहाँ पे आप समझ जाओगे कि जीतना कैसे है, ठीक है। तो part one, part two, part three, part four, part five, part six, ये छः पार्ट्स में डिवाइड होगा आपका Tier 1, जो कि एक ऑफलाइन पेपर है, ओ एम आर बेस्ड, और इसके अंदर एम सी क्यूज पूछे जाएंगे, ठीक है। जो पार्ट 1 है वो सबसे पेचीदा है, ठीक है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे current affairs and general awareness पूछा जा रहा है। अब यहाँ पे ध्यान देने वाली बात ये है कि CBSE ने जनरल अवेयरनेस के बारे में कुछ मेंशन नहीं करा है। उन्होंने सिर्फ कहा है कि जनरल अवेयरनेस पूछा जाएगा। जनरल अवेयरनेस के अंदर बहुत सारे टॉपिक होते हैं। हिस्ट्री भी होता है, पॉलिटी भी होता है, इकोनॉमिक्स भी है, ज्योग्राफी भी है, इंडियन ज्योग्राफी भी है, वर्ल्ड ज्योग्राफी भी है, उसी तरीके से इकोनॉमिक्स भी है, ठीक है, फिजिक्स भी है, केमिस्ट्री भी है, बायोलॉजी भी है। तो इस तरह से देखा जाए तो आपको बहुत कुछ पढ़ना है इन तीस क्वेश्चंस को कवर करने के लिए। और इतना ही नहीं, इसके अलावा आपको करंट अफेयर्स भी पढ़ने होंगे, ठीक है। और बच्चे बार बार ये भी पूछ रहे हैं कि करंट अफेयर्स कब से कब तक पढ़ना है, ठीक है। तो अगर आप चाहते हो कि आपका एक भी क्वेश्चन ना छूटे तो जनवरी 2023 से लेकर के अप्रैल 2024 तक आपको करंट अफेयर्स कवर करने हैं। अब यहाँ पे यहाँ पे अच्छे से देखना, यहाँ पे बहुत सारे बच्चों को लगेगा यार इतना ज़्यादा करंट अफेयर कवर करना है, ठीक है, मतलब ये एक साल से भी ऊपर का हो गया। ये मैं प्रैक्टिकल चीज़ बता रहा हूँ जो मैंने खुद एब्जॉर्ब करा है। एक बार बहुत पहले की बात है, ठीक है, पूर्वजों के समय की बात है, आप लोगों के समय की नहीं है, ठीक है। एक बार ऐसे ही मेरे टीचर ने कहा कि दो साल के आसपास का तुम्हें करंट अफेयर कवर करना पड़ेगा अगर तुम इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई करना चाहते हो तो, ठीक है भाई। सपोज करते हैं 2023 और 2022, ठीक है, ये दो साल का करंट अफेयर्स मुझे कवर करना है, ठीक है। मैंने पूरा माइंड मैप बना लिया कि भाई मुझे 2022 से स्टार्ट करना है और 2023 तक जो है मुझे करंट अफेयर्स ये दो साल का कवर करना है, ठीक है। मैं रैंडमली मैंने ईयर लिया है, 2022 में मेरा कोई पेपर नहीं था, ठीक है। तो हुआ क्या, ठीक है, जैसे जनवरी 2022 मैंने उठाया तो जनवरी 2022, फिर फरवरी 2022, फिर मार्च 2022, इसी तरह से करते करते जैसे ही मैं जुलाई 2022 तक पहुंचा, ठीक है, जुलाई 2022 तक पहुंचा, उसके बाद मुझे ये रियलाइज़ हुआ कि बहुत सारे ऐसे इवेंट हैं जो सिर्फ अपडेट हो रहे हैं। मतलब वो क्या था, जैसे सपोज़ किसी टाइम ये इवेंट आया कि समथिंग ओलंपिक होने वाला है, ठीक है, एक साल के बाद वो ओलंपिक हुआ, तो मुझे एज़ कंपेयर टू पिछली बार जो है मुझे क्या करना पड़ेगा, अब डाटा थोड़ा सा कम पढ़ना पड़ेगा, मुझे सिर्फ अपडेटेड क्या चीज़ हुआ है मुझे उसे देखना पड़ेगा। तो अब देखो इस तरह से करते करते आपको ये तो लगेगा कि बहुत पढ़ना है, लेकिन अगर आप स्मार्टली खेलोगे, मतलब मैंने क्या करा, मैंने जनवरी 2022 से, मैं एक एग्जांपल ले रहा हूँ, जनवरी 2022 से मैंने स्टार्ट करा पढ़ना, तो क्या हुआ, मैंने पास लेकर के चला, फिर धीरे धीरे क्या क्या चीज़ें अपडेट हुई कुछ समय के बाद मुझे वो मिलने लगा, क्योंकि ऑलरेडी पढ़ा हुआ था। अब क्या होगा, न्यूज़पेपर वगैरह सब में उन्होंने तो पूरा इवेंट समझाया होगा, लेकिन मुझे तो पूरा इवेंट पता है, मुझे तो सिर्फ ये समझना है ना कि जो है क्या इस पर अपडेट आया है नया। जैसे कि केजरीवाल को जेल भेजा गया है, क्यों भेजा गया है, क्या हुआ है, क्या नहीं हुआ है, ये तो मुद्दा तो क्लियर हो गया।
अब फ्यूचर में जो अपडेट आएगा तो सिर्फ मुझे वही जानना पड़ेगा ना, मेरे दिमाग तो में तो ऑलरेडी है कि कांड क्या हुआ था, केस क्या हुआ था, समझ में आया? तो वही चीज़ है। तो ये दिखता ह्यूज है लेकिन ये होता नहीं। अगर आप सही से ध्यान से पढ़ोगे तो आपको अच्छे से छः से आठ महीने का करंट अफेयर्स पढ़ना होता है और उसके बाद चीज़ें बस उसी में जुड़ती जाती हैं, अपडेट होती जाती हैं, ठीक है। तो करंट अफेयर्स इतना लेकर के चलोगे तो आपका एक भी क्वेश्चन करंट अफेयर में से नहीं छूटेगा, ठीक है। तो ये टॉपिक देखो, पार्ट वन एक बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक है, इस पर आप जितना भी पढ़ लो कम है, उसके बाद भी डाउट बना हुआ रहेगा, एक क्वेश्चन मार्क हमेशा टंगा हुआ रहेगा कि यार सारे क्वेश्चंस मैं कर पाऊंगा या नहीं, ठीक है। तो इस पर भरोसा नहीं कर सकते, मतलब पार्ट वन आपको धोखा दे सकता है, ठीक है। पार्ट टू और पार्ट थ्री ये दो बहुत अच्छी चीज़ें हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि सिलेबस डिफाइंड करा हुआ है कि ये ये चीज़ें होंगी, तीस तीस क्वेश्चंस होंगे, और ये दो चीज़ें ऐसी हैं, ठीक है, ये दो चीज़ें ऐसी हैं कि अगर आप अच्छे से प्रैक्टिस करोगे, ठीक है, बिल्कुल ज़ीरो हो तो भाई मुश्किल है, लेकिन अगर आप टच में हो क्वांट के, मतलब आप रीजनिंग के और मैथ्स के टच में हो और चीज़ें समझ में आ रहा है कि कैसे हो रहा है, बस यही थोड़ा मोड़ा गड़बड़ है इधर उधर, कुछ ट्रिक नहीं समझ में आता, कुछ नए क्वेश्चंस दिख जाते हैं, तो अगर आप एक महीने अच्छे से इसे कवर कर लोगे, एक महीने इसके साथ डेडिकेशन के साथ अगर इस पे इसके साथ बिता दोगे, तो ये तीस तीस साठ आपको एक सौ बीस मार्क्स दे सकता है, ठीक है। और बहुत कोई ऐसे बच्चे हैं जिन जो हमेशा करंट अफेयर्स एंड सॉरी जो हमेशा अर्थमेटिक एंड न्यूमेरिकल एबिलिटी में और जो है लॉजिकल रीजनिंग वाले सेक्शन में हमेशा full out of full score करते हैं। तो ये एक ऐसा टॉपिक हो गया जिस पे आप स्कोर कर सकते हो एक महीना अच्छे से आ, मतलब फोकस करके, ठीक है। इसके बाद पार्ट फाइव और part four and part five. अब देखो इसका सिलेबस बहुत ही छोटा है, ठीक है, स्पेशली हिंदी का, जनरल हिंदी का। जो बच्चे स्किप कर रहे हैं मैं उनकी बात नहीं कर रहा, जिन्होंने जो जि, जिनका टारगेट ही है कि मुझे हिंदी टच नहीं करना, तो मैं उनकी बात नहीं कर रहा। लेकिन जो बच्चे हिंदी मीडियम से हैं या उनका एक सब्जेक्ट हिंदी रहा है पहले, तो इन पंद्रह क्वेश्चन में से पाँच क्वेश्चन तो आप यूं ही ले जाओगे। क्यों? क्योंकि भाई ऐसे होगा, पढ़ना है फिर उसका आंसर देना है, तो ये पांच क्वेश्चंस तो ऐसे ही हो गए। बाकी अगर टेंथ तक भी अगर आपका हिंदी रहा होगा, पर्यायवाची शब्द हो गया, विलोम शब्द हो गया, आ, उसी तरह से समाधि है, संधि है, संधि विच्छेद है, इन सबसे आप कुछ ना कुछ तो स्कोर कर लोगे, दो तीन नंबर तो ले ही आए आओगे, तो पाँच तीन आठ नंबर तो ऐसे ही हो गया आपका, मतलब आठ क्वेश्चन, सॉरी आठ क्वेश्चन आपका ऐसे ही हो गया, तो बचा कितना, सात ही बचा ना, तो यानी आपको सात क्वेश्चंस के लिए पढ़ना है। तो जो भी नोट्स तो जो भी नोट्स मैं प्रोवाइड करूँगा कोर्स में, आप उससे पढ़ सकते हो। आपके पास कोई बुक है हिंदी की या हिंदी ग्रामर की, आप उससे पढ़ सकते हो, तो हिंदी आराम से प्रिपरेशन हो जाएगा। इवन अगर अच्छे से समझोगे ना तो सेवन डेज़ भी बहुत है। अगर सात दिन भी अगर दो दो घंटा तीन तीन घंटा करके अगर मन से पढ़ लोगे तो ये जो जनरल हिंदी का टॉपिक है ये आपका कवर हो सकता है, ठीक है, क्योंकि ईजी है, बहुत ज़्यादा डिटेल में इसके अंदर कुछ दिया हुआ नहीं है, ठीक है। जनरल इंग्लिश है, कंप्रीहेंशन है एंड कम्युनिकेशन स्किल। अब देखो जनरल इंग्लिश के अंदर तीन चीज़ें हैं, एक है कंप्रीहेंशन यानी कि पैसेज, ठीक है, जैसे पढ़ करके आपको आंसर देने हैं, ठीक है। दूसरा जो सेक्शन होगा वो होगा ग्रामर का, ठीक है, वो होगा ग्रामेटिकल एरर का, ठीक है। दूसरा जो सेक्शन होगा वो होगा मेरा ग्रामेटिकल एरर का, ठीक है। पहला तो है कंप्रीहेंशन का, दूसरा होगा ग्रामेटिकल एरर का। तो ये जो ग्रामेटिकल एरर का वाला जो सेक्शन है, इसके लिए आपको ग्रामर की रूल्स, इंपॉर्टेंट रूल्स पता होने चाहिए, ठीक है। आपको जो पीडीएफ दिया जाएगा वहाँ पे साइड में लिखा हुआ है uploaded, not not to be uploaded, ये अपलोडेड लिखा होगा, टू बी अपलोडेड लिखा होगा पीडीएफ जो मैं आपको प्रोवाइड करूँगा। बेसिकली ये Tier 1 का जो कोर्स है उसके अंदर भी मैंने अपडेट करा हुआ है, तो वो ये बता रहा है कि कोर्स के अंदर, Tier 1 के कोर्स के अंदर अभी तक क्या-क्या चीज़ें अपलोड हो चुकी हैं और क्या-क्या होने वाली हैं, ठीक है। तो ग्रामर का पोर्शन, तो ग्रामर से रिलेटेड वीडियोस ऑलरेडी डाल दी गई हैं आपके कोर्स में, Tier 1 के कोर्स में, कि कौन-कौन से ग्रामर्स के रूल इंपॉर्टेंट हैं। आप अगर उन वीडियोस को अच्छे से देख करके आपको जो Test Series दिया गया है ग्रामेटिकल एरर पर बेस्ड आपके कोर्स में, अगर आप उसे कर लेते हो तो एरर डिटेक्शन वाले क्वेश्चंस आराम से सॉल्व हो जाएंगे, ठीक है। जो इशू होगा वो वोकैबुलरी सेक्शन में होगा, ठीक है, वोकैब वाला सेक्शन में। वोकैब वाला सेक्शन जो होगा इसके अंदर आपको one word substitution, idioms, synonyms, antonyms, misspelled word, ये सारी चीज़ें पढ़नी है। तो अब देखो इसके लिए जो सबसे बेस्ट ऑप्शन है वो है कि वोकैबुलरी की कोई भी एक अच्छी सी बुक जहाँ पे डिफरेंट फ्रिक्वेंटली आस्क्ड वोकैबुलरी का कलेक्शन है जो मतलब दिए हुए हैं, आप उससे पढ़ जाओ, क्योंकि वोकैबुलरी तो ओशियन हो गया ना, आप उसमें से कुछ बूंद यहाँ पे पूछे जाएंगे। अब वो कौन से बूंद होंगे तो वो तो आपको नहीं पता। तो बेटर है ज़्यादा रिस्क ना लेने के बजाय आप जो है एक अच्छी सी बुक वोकैबुलरी की, जहाँ पर पिछले कुछ साल के आपको डिफरेंट गवर्नमेंट एग्जाम्स के वोकैबुलरी मेंशन किए गए हैं, दिए गए हैं, मार्केट में बहुत सारे बुक्स अवेलेबल हैं, कोई भी उठा करके पढ़ लो तो आपका वोकैबुलरी वहाँ से कवर हो जाएगा, ठीक है। एक घंटा पर डे दोगे तो वोकैबुलरी आराम से कवर हो सकता है, ठीक है। और पार्ट सिक्स, पार्ट सिक्स बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि लिमिटेड टॉपिक्स यहाँ भी मेंशन करा गया है, कम पढ़ना है और कम पढ़ करके साठ नंबर लाए जा सकते हैं, ठीक है। इन दोनों में क्या था, इन दोनों में आपको प्रैक्टिस में हमेशा रहना पड़ेगा। अगर आप प्रैक्टिस छोड़ दोगे तो आपको क्वेश्चंस के ट्रिक्स आप भूल जाओगे फिर के कि कैसे करना है। लेकिन इस चीज़ को कि कंप्यूटर ऑपरेशन वाला जो टॉपिक है, ठीक है, मतलब कंप्यूटर से रिलेटेड जो टॉपिक्स आपको पढ़ने हैं, ठीक है, इसे एक बार अच्छे से पढ़ करके, अच्छे से चीज़ों को समझ करके, याद करके, आपको कुछ नहीं करना, बीच बीच में बस एक वीक दस दिन पे एक बार खोल करके देख लेना है, तो आपका ये ओवरऑल प्रिपरेशन यहाँ पे हो जाएगा। तो यानी देखो कि जो मोस्ट ट्रस्टेड टॉपिक्स हैं, ठीक है, जो बिल्कुल ट्रस्ट हैं इस पे कि ये आपको धोखा नहीं देगा, वो है पार्ट सिक्स, पहला, ठीक है, और part two and part three, ये तीन चीज़ें ऐसी हैं जिसे आपको बेस्ट रखना है। अगर ये तीनों चीज़ें बेस्ट हो गई, ठीक है, तो उसके बाद नेक्स्ट है ये दोनों टॉपिक, ठीक है, इन दो टॉपिक को अपना बेस्ट बना करके रखो। अगर किसी का हिंदी वीक है तो फिर वो पार्ट वन पे ज़्यादा फोकस करे, ठीक है, लेकिन अगर इतना हो गया तब जा करके आपको पार्ट वन को अच्छे से कवर करना है। मतलब तो कवर तो सारा करना है, लेकिन ट्रस्ट किस पे ज़्यादा करना है और ट्रस्ट किस पे कम करना है वो मैं बता रहा हूँ। क्लियर हो गया? ये डाटा आपको अच्छे से समझ में आया, ठीक है। ढाई घंटे का पेपर है, ढाई घंटा बहुत है, ठीक है, डेढ़ सौ क्वेश्चंस करने के लिए। ये देखो, ये Tier 2 है। Tier 2 के अंदर चार पार्ट्स हैं, part one, part two, part three, part four, ठीक है। इसके बारे में हम लोग फिर बाद में बात करेंगे, क्योंकि अभी मैं आपको Tier 1 को कैसे कवर करना है ये मैं बता रहा हूँ। हालांकि जो मैं शेड्यूल बता रहा हूँ आपको, उसमें आपको Tier 2 से रिलेटेड चीज़ें भी आपको करनी पड़ेंगी, क्योंकि हमें दोनों को साथ में लेके चलना है, क्योंकि आपको Tier 2 के लिए समय नहीं मिलेगा, ठीक है। ठीक है, मेरे अकॉर्डिंग ये मुझे बेस्ट लगा, क्योंकि यहाँ पे चीज़ें आपको इस तरीके से करनी है कि जो ज़्यादा ट्रस्टेड सब्जेक्ट्स हैं उसे आपको पहले कवर करके ख़त्म करना है, और जो कम ट्रस्टेड सब्जेक्ट है उसे आपको हमेशा लेकर के चलना पड़ेगा, थोड़ा-थोड़ा करके हमेशा कवर कर, करते हुए चलना पड़ेगा, और थोड़ा सा अपना समय निकालना पड़ेगा Tier 2 के लिए, क्योंकि Tier 2 में आपको ज़्यादा समय मिलेगा नहीं, ठीक है। तो उसी के अकॉर्डिंग मैंने क्या करा, चूँकि देखो 75 डेज़ जो हैं हमारे पास, इसमें 60 डेज़ तो कंफर्म है, हमें मिलने ही वाला है, ठीक है, 60 डेज़ कहीं नहीं जाएगा। बाकी 15 डेज़, अब ये 15 डेज़ के बाद कुछ भी हो सकता है, तो यानी इस 60 डेज़ को मैंने दो स्लॉट में बांट दिया, 30 डेज़ 30 डेज़ के स्लॉट में, मतलब 30 दिन में आपको कुछ टारगेट है, आपको कुछ कवर करना है, फिर 30 दिन में कुछ टारगेट है, आपको कवर करना है, ठीक है। पहला जो 30 डेज़ होगा, मतलब अगर आप कल से अपना शेड्यूल बना रहे हो कि मुझे कैसे पढ़ना है, तो उसे इस तरीके से मॉडिफाई कर लो, मैं गारंटी लेता हूँ कि आपके मार्क्स अच्छे आएंगे, ठीक है। और आप Tier 1 तो क्वालिफाई करोगे ही करोगे, अगर आपने थोड़ा सा स्मार्टली और बर्दाश्त करना, क्योंकि ये बहुत टेरेबल वर्क है, ठीक है। इतने इतने घंटे 60 दिनों तक पढ़ना बहुत मुश्किल वाला काम होता है, और एक जगह पे बैठना ये ह्यूमन नेचर नहीं है। ह्यूमन जो है वो सोशल एनिमल है, सामाजिक प्राणी है। तो आइसोलेट होकर के किसी एक टारगेट पे फोकस करना ये थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है उनके लिए, लेकिन करना पड़ता है, और जो कर पाते हैं वही सक्सेसफुल हो पाते हैं, ठीक है। सो 30 डेज़ का आपको क्या करना पड़ेगा, पहले डिवाइड करना पड़ेगा कि मुझे 30 डेज़ इस हिसाब से चलना पड़ेगा और फिर नेक्स्ट 30 डेज़ इस हिसाब से चलना पड़ेगा। फर्स्ट जो 30 डेज़ है उसमें part two, part three, part four, part five, part six, इसके लिए आपको पूरा समय देना पड़ेगा, मतलब ज़्यादा टाइम इसे दो, क्योंकि 30 दिनों के अंदर इन पार्ट्स को कवर करना है एनी how, क्योंकि इनका सिलेबस डिफाइंड है, छोटा है, और जल्दी से फिनिश किया जा सकता है इसे, ठीक है। तो अगर आपने ये कवर कर लिया ना, अगर आपने फर्स्ट थर्टी डेज में ये कवर कर लिया तो उसके बाद आपको एक रिलैक्स फील होगा कि यार ये पोर्शन तो कवर है, जो कवर करना है पार्ट वन को ही तो टारगेट करना है अब, ठीक है। तो यानी कि थर्टी डेज में मान लो, थोड़ी देर के लिए मैं मान मान लेता हूँ आठ घंटे आपको पढ़ने हैं, ठीक है। अब ये आठ घंटे ऑन एन एवरेज मैंने लिए हैं। अगर आप स्मार्ट हो, अगर आपको पहले से बहुत सारा टॉपिक पता है कि आपको पढ़ना क्या है, आपने पढ़ा भी है बहुत सारे एग्जाम्स के लिए, अगर आप सी एस ई के स्टूडेंट्स हैं तो ये आठ घंटा कम हो सकता है, रिड्यूस हो सकता है, लेकिन आपने पहले कभी प्रिपरेशन नहीं करा है, ठीक है, आपको मालूम नहीं है कि मुझे चलना कैसे है, आपको ने जस्ट स्टार्ट करा, एक आध एग्ज़ाम दिया होगा और वो एग्ज़ाम में आपको सिलेबस समझते समझते ही पार हो गया, ठीक है। तो उस सिचुएशन में फिर ये शेड्यूल आपके लिए एक ब्रह्मास्त्र का वर्क करेगा। अगर आप सही से डेडिकेशन के साथ इसे फॉलो कर लोगे तो दुनिया की कोई ताकत नहीं है जो आपको रोक सके, ठीक है। भगवान भी उसी के साथ देता है जो अपनी सहायता खुद करने के लिए तत्पर होते हैं, ठीक है। याद रखना, अर्जुन ने युद्ध करा था, कृष्ण ने सिर्फ उन्हें रास्ता बताया था। तो समझ लो मैं कृष्ण हूँ आप सभी के लिए, मैं सिर्फ आपका मार्गदर्शन कर सकता हूँ, बाकी लड़ना भैया तो आपको खुद से है, ठीक है। तो part two, part three, part four, part five, part six, इन पार्ट्स को फर्स्ट थर्टी डेज में एनी हाउ कवर करना है। अब यहाँ पे प्रॉब्लम क्या आएगी कि यार कवर तो करना है, सर ने बता दिया कि arithmetic and numerical aptitude plus DI cover करना है, रीजनिंग कवर करना है, कंप्यूटर कवर करना है, लेकिन इसके अंदर पढ़ना क्या क्या है, तो पढ़ना क्या क्या है उसकी PDF Nishant eAcademy Telegram channel और WhatsApp group दोनों जगहों पे मिल जाएगी। मैं वो पीडीएफ अभी आपको शेयर करके भी दिखा दूंगा, ठीक है, ताकि आप समझ जाओ। इवन मैं दिखा ही देता हूं आप सभी को, ठीक है। देखो ये कंप्लीट मॉड्यूल है जो Tier 1 का है, ठीक है, जहाँ पे पार्ट वन देखो current affairs and general awareness दिया हुआ है। इसके अंदर फर्स्ट टॉपिक है Indian history and national movement. ये वीडियोस प्लस नोट्स जो ये लिखा हुआ है, वीडियोस एंड नोट्स, ये एक्चुअली Tier 1 का जो कोर्स लॉन्च करा है उस पर मेंशन है कि आपको इस टॉपिक के अंदर क्या-क्या मिल रहा है। तो वीडियोस मिल रहा है और नोट्स मिल रहा है, और यहाँ पे कौन-कौन से टॉपिक्स हैं जो आपको कवर करने हैं ये मेंशन है, ठीक है। अपलोडेड का मतलब है ये Tier 1 कोर्स के अंदर अपलोड हो चुका है, ठीक है। तो ये सारे टॉपिक्स मैंने मेंशन करे हैं कि आपको हिस्ट्री के अंदर क्या-क्या कवर करना है, ये पूरा टॉपिक मेंशन है क्योंकि हिस्ट्री बहुत बड़ा है। उसके बाद पॉलिटी है, पॉलिटी की भी वीडियोज़ और नोट्स मिल रही है, और पॉलिटी का सेक्शन अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, इसीलिए यहाँ पे लिखा हुआ है टू बी अपलोड, मतलब ये अपलोड होगा, ठीक है। उसी तरीके से नीचे आओगे तो ये ज्योग्राफी का सेक्शन है, तो ज्योग्राफी ऑन एन एवरेज इन्हीं टॉपिक से क्वेश्चंस आते हैं। ऐसे देखा जाए तो ज्योग्राफी अपने आप में बहुत बड़ा सेक्शन है, लेकिन Tier 1 में जिस तरीके का क्वेश्चन पूछा जा रहा है तो उसके अंदर आपको इतना ही कवर करना है। लेकिन वहीं Tier 2 का सिलेबस बहुत ही वास्ट होगा इसके कंपैरिजन में। Tier 2 का जो ज्योग्राफी आपको पढ़ना है उसके कंपैरिजन में ये कुछ नहीं है, वो बहुत बड़ा है, ठीक है। इसके बाद आप नीचे आओ तो यहाँ पे फिजिक्स एंड केमिस्ट्री है। फिजिक्स एंड केमिस्ट्री के अंदर आपको कौन-कौन से टॉपिक्स इंपॉर्टेंट है जहाँ से क्वेश्चंस बनते हैं वो यहाँ पे मेंशन है, ठीक है। बायो के अंदर क्या-क्या पढ़ना है वो मेंशन है। करंट अफेयर्स कब से कब तक का पढ़ना है वो मेंशन है। इंडियन इकोनॉमी एंड इकोनॉमिक्स के अंदर क्या-क्या पढ़ना है वो मेंशन है, ठीक है। उसी तरीके से part 2 general mental ability and logical reasoning, इसके अंदर आपको कौन-कौन से टॉपिक्स कवर करने हैं वो मेंशन करा गया है, ठीक है। अर्थमेटिक एंड न्यूमेरिकल एबिलिटी के अंदर क्या-क्या पढ़ना है वो मेंशन है। अपलोडेड, ये पूरा का पूरा अपलोडेड है ऑलरेडी, ठीक है। अ, इसके अंदर डीआई डाटा इंटरप्रिटेशन अपलोडेड नहीं है, लेकिन ये अपलोड होगा और इसे रोहित सर कवर करेंगे, ठीक है। उसके बाद जनरल हिंदी, जनरल हिंदी के अंदर देखो हिंदी ग्रामर है और हिंदी पैसेज है। अब हिंदी ग्रामर में क्या है वो पहले वाली वीडियोस में मैंने मेंशन करा था, लेकिन यहाँ भी मैंने अंत में मेंशन कर दिया है कि हिंदी ग्रामर के अंदर आपको क्या-क्या पढ़ने हैं। जैसे अगर आप यहाँ पे देखो तो ये सारे टॉपिक्स हैं हिंदी ग्रामर के जो आपको कवर करने हैं, पूरे हिंदी ग्रामर के ये सारे टॉपिक्स हैं जो आपको कवर करने हैं। उसी तरीके से इंग्लिश के अंदर क्या-क्या कवर करना है वो यहाँ पे मेंशन है, ठीक है। तो इस तरह से मैंने पूरा हर एक सिलेबस अच्छे से कवर करा हुआ है। कंप्यूटर के अंदर आपको जैसे बेसिक नॉलेज ऑफ कंप्यूटर, इसके अंदर कौन-कौन से टॉपिक्स हैं, क्या-क्या चीज़ें कवर करनी है वो सब मैंने मेंशन करा हुआ है, क्या-क्या अपलोडेड है। कंप्यूटर तो पूरा अपलोडेड है, सिर्फ एक टॉपिक छूटा हुआ है वो है इंटरनेट का। इंटरनेट के अंदर ये भी बहुत जल्द अपलोड हो जाएगा आपके कोर्स के अंदर। तो इस तरह से देखो तो आपको यहाँ पे पूरा का पूरा माइंड मैप गिवन है, पूरा जिसे कहते हैं ना ब्लू प्रिंट दे देना, ठीक है, वो मैं आप सभी को दे रहा हूँ। बस इसे प्रिंट आउट निकालो, ठीक है। अगर आप सेल्फ प्रिपरेशन कर रहे हैं या फिर किसी कोर्स के द्वारा प्रिपरेशन कर रहे हैं, किसी बुक के द्वारा प्रिपरेशन कर रहे हैं, नो मैटर, आपको ये टॉपिक्स को पहले कवर करना है। अगर आपने इतने सारी चीज़ें कवर कर ली, क्योंकि प्रॉब्लम यही होती है ना कि आपको टॉपिक्स नहीं पता होते कि करना क्या है, ठीक है। आपको सिर्फ बता दिया जाता है कि हिस्ट्री कवर करना है, आप बुक लेकर के बैठ गए इतनी मोटी, अब पढ़ते जा रहे हो, पढ़ते जा रहे हो, पढ़ते जा रहे हो, और कैसे 3 महीना पार हो जाएगा पता भी नहीं चलेगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पे आपको टारगेटेड वर्क करना है, ठीक है। इसकी पीडीएफ आपको Nishant eAcademy Telegram channel और Nishant eAcademy WhatsApp group पे मिल जाएगी, आप वहाँ से डाउनलोड कर लेना इसे, ठीक है। वापस से हम लोग आते हैं कि हमें क्या-क्या कवर करना है और क्या-क्या कवर नहीं करना। तो आप देखो कि फर्स्ट 30 डेज में आपको part 2, part 3, part 4, part 5 और पार्ट 6 कवर करने हैं। जो अब जो मैं आपको टॉपिक वाला पीडीएफ मिल चुका है Telegram channel और WhatsApp group पे, तो आप आराम से कवर कर सकते हो, ठीक है। बस आपको टाइम डिफाइन करना होगा कि आपको कितने घंटे पर डे देने पड़ेंगे। ये आपका खुद का वर्क होना चाहिए। आपका हो सकता है कि आप स्मार्ट हो, आपने बहुत सारे टॉपिक्स आपके कवर होंगे तो आप 2 आवर्स पर डे देने से भी आपका काम हो जाएगा। हो सकता है कि आपको 7 से 8 घंटे सिर्फ इसी टॉपिक पे देने पड़े, क्योंकि चूंकि ये एक टायरसम वर्क है, ये इतना आसान नहीं है जितना आप समझते हो, ठीक है। क्योंकि कहना बहुत आसान होता है, ठीक है, लेकिन करना उतना ही मुश्किल, लेकिन जो कर लेता है वही जीतता है फाइनली। और ये पॉसिबल है, संभव है, और बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जो इसे कर लेंगे टाइम पे। ठीक है, तो 30 दिन के अंदर आपको ये सारे टॉपिक्स कवर करने हैं और ये हो सकता है, ये नहीं हो सकता। ठीक है, part one general awareness and current affairs वाला टॉपिक 30 दिन में पॉसिबल नहीं है, लेकिन ये पॉसिबल है, ये संभव है। ठीक है, तो on an average five to six hours आपको अगर दे रहे हो इस पर, इन सब पे, तो थर्टी डेज़ के अंदर ये कवर हो जाएगा। बाकी का जो पोर्शन बचा, ठीक है, बाकी का जो टाइम बचा आप पार्ट वन पे डेडिकेटेड करिए। ठीक है, इस पे अपना डेडिकेशन दिखाइए बाकी का समय। ठीक है, अब इसके बाद अगर कुछ समय बचता है आपके लिए तो आपको सिंपली क्या करना है, Tier 2 को लेकर के चलना है। भले ही आप एक घंटा पढ़ो, दो घंटा पढ़ो, तीन घंटा पढ़ो, आपके पास जितना समय है। या आपके दिमाग में सिर्फ ये है कि निशांत सर की वीडियोज़ अब आ रही हैं, मैंने Tier 2 का कोर्स भी परचेज़ कर लिया है, दस तारीख से निशांत सर की वीडियो आएंगी, ठीक है, यूट्यूब पे भी आ रही हैं और फिर कोर्सेज़ के अंदर भी रहेगा। तो आप, जैसा मैंने बोला है, रात को दस बजे या से ग्यारह बजे के बीच में अपलोड होगी, तो अगले दिन तक आप देख सकते हो। तो आप यहाँ पे दो तीन घंटे इसके लिए रिजर्व रख सकते हो ताकि आपका Tier 2 का प्रिपरेशन पैरेलली थोड़ा थोड़ा करके होता रहे। ठीक है, क्योंकि ये बहुत बड़ा घड़ा है और इसमें आप जो बूंद डाल रहे हो ना, वो अगर अभी से डालोगे ना तो फिर बाद में ये नहीं लगेगा मेरा घड़ा खाली है, आपको लगेगा यार चलो इतना तो हो रखा है ना, इतना ही करना है। तो ये थोड़ा सा स्मार्ट वर्क होगा। जैसे ही थर्टी डेज़ में आपका इतना कवर हो जाता है और आपको करना ही है, अगर आपने कर लिया तो दुनिया की कोई ताकत आपको इस एग्ज़ाम को क्लियर करने से नहीं रोक सकती। सिलेक्शन होगा या नहीं होगा उसकी मेरी गारंटी नहीं लेता, लेकिन आपका क्रैक ज़रूर होगा ये प्रिपरेशन, मतलब ये जो कंपटीशन है ये क्रैक हो जाएगा। आप ये नहीं बोलोगे कि यार मैंने एग्ज़ाम नहीं निकाला, आपने एग्ज़ाम निकाला लेकिन वैकेंसी इतनी कम थी इसीलिए फाइनल सिलेक्शन आपका नहीं हो पाया, ये हो सकता है। ठीक है, वो आपका, वो आप पे नहीं है, वो आपकी मेहनत नहीं है, वो आपका लक है, आपकी किस्मत है। ठीक है, और याद रखना अगर ऐसा भी हुआ तो भी आपकी मेहनत ज़ाया नहीं होगी। ये जो आप पढ़े हो ना, आप इससे बड़े बड़े एग्जाम्स को क्रैक करोगे आगे आने वाले समय में। ठीक है, ये इस लेवल का प्रिपरेशन है। जो नेक्स्ट थर्टी डेज़ में आपको क्या करना है, इस चीज़ को इधर करना है, मतलब पार्ट वन पे अब कंप्लीट फोकस करना है, पार्ट वन पे पूरा डेडिकेशन दिखाना है। और चूंकि आपने बाकी के पार्ट्स कवर कर लिए हैं तो दो घंटा पर डे का समय में दे करके अगर कुछ मिस हो गया है तो उसे यहाँ पे कवर करना है, नहीं तो रिवाइज़ करना है। और उसके बाद पार्ट थ्री जो होगा Tier 2 का, वो कवर करना है। अब पार्ट थ्री यहाँ पे नेक्स्ट थर्टी डेज़ में मैं क्यों कवर करने के लिए बोल रहा हूँ, ठीक है, वो समझो, वो समझो, वो ज़रूरी है। आप यहाँ पे अगर देखोगे कि पार्ट थ्री का जो सिलेबस है वो है constitution of India, polity, governance. ठीक है, अगर आपने ये तीन टॉपिक कवर कर लिए तो Tier 1 में भी तो पॉलिटी पूछी जा रही है ना, तो आपको कहीं ना कहीं से हेल्प मिल जाएगा।
एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ ये बहुत बड़ा नहीं है, थोड़ा छोटा है, इसे आराम से कवर किया जा सकता है, मैं कवर करवा भी रहा हूँ, ठीक है। एथिक्स, इंटीग्रिटी एंड एप्टीट्यूड बहुत वास्ट नहीं है यहाँ पे, ठीक है, बहुत चीज़ें वास्ट नहीं है, बहुत ही सोफिस्टिकेटेड वे में आप इसे अपने दिमाग के अंदर फिट कर सकते हो। तो पार्ट थ्री को नेक्स्ट जो थर्टी डेज है उस पर कवर अप किया जा सकता है और कहीं ना कहीं ये हेल्प करेगा आपके एग्जाम प्रिपरेशन में फर्दर, ठीक है। जैसे ही अब ये सिक्सटी डेज ओवर हो गया, उसके बाद क्या होगा, या तो सीबीएसई इंस्टेंट डेट निकालेगी, ठीक है, कि इतने तारीख से भाई पेपर है। अगर 10 से 15 दिन के अंदर आपका एग्ज़ाम डेट मेंशन कर दिया गया सीबीएसई के द्वारा, उस समय आपको क्या करना है, अगर इंस्टेंट डेट फिक्स हो गया तो अब आपको सिर्फ Tier 1 पे फोकस करना है, Tier 2 पे बिल्कुल फोकस नहीं करना, ठीक है। Tier 1 पे क्या करना है आपको, डेली प्रैक्टिस टेस्ट दो, उसे एनालिसिस करो कि कहाँ कमी रह गई, उस पर वर्क करो और आपने जो भी पढ़ा है उसे रिवीजन करते हुए चलिए, ठीक है। आपका Tier 1 का एग्ज़ाम अच्छा जाएगा। लेकिन अगर सीबीएसई ने डेट एक्सटेंड कर दिया, एक्सटेंड का मतलब यहाँ पे ये हुआ कि 60 दिनों के बाद जब सीबीएसई अनाउंसमेंट निकालती है एग्ज़ाम डेट का कि कब होने वाला है, तो आप जैसे ही एग्ज़ाम डेट देखते हो तो आपको पता चलता है यार ये पेपर तो जुलाई एंड में होने वाला है, ठीक है, जुलाई एंड में होने वाला है। यानी ओवरऑल अगर देखा जाए तो आपको थर्टी प्लस डेज और मिल गए, ठीक है, क्योंकि आप जून स्टार्टिंग में अगर नोटिफिकेशन आया तो अगर जून स्टार्टिंग में आया तो नहीं भी तो आपको पचास दिन मिल गए, अगर जून एंड में, जुलाई एंड में अगर आपका एग्जाम हो रहा है तो, ठीक है, दो महीने के आसपास मिल रहा है, ठीक है। तो जैसे ही आपको ये पता चलता है तो इससे इसका टाइम जो है थोड़ा सा रिड्यूस करके, इसका टाइम थोड़ा सा रिड्यूस करके कोशिश करना कि Tier 2 का सिलेबस पैरेलल करने की, ठीक है। मतलब इस पर दस दिन पंद्रह दिन आप डेडिकेशन के साथ दे दो, इस पर झोंक दो और उसके बाद फिर इससे और पैरेलली फिर लेकर के चलने की कोशिश करो, ठीक है, एग्ज़ाम के दस दिन पहले तक। उसके बाद जैसे ही दस दिन बचे एग्ज़ाम के तो आपको सिर्फ इस पर फोकस करना है, इसे थोड़ी देर के लिए छोड़ देना। अगर आप इस चीज़ को फॉलो कर लेते हो तो नो डाउट आपका Tier 1 क्लियर होगा। और जैसे ही Tier 1 क्लियर होगा और Tier 2 के लिए आप जैसे ही प्रिपरेशन सोचोगे कि अब करना है तो आपके दिमाग में तुरंत आएगा अरे इतना तो मैंने पढ़ के रखा हुआ है, मुझे तो सिर्फ थोड़ा सा और पढ़ना है, ठीक है, फिर तो मेरा क्या होगा, कवर हो जाएगा। तो ये होता है एक स्मार्ट अप्रोच। अब ये कहना बहुत आसान है, सुनना भी बहुत आसान है, सुन के आनंद लेना भी बहुत आसान है, लेकिन इस पे जब करने जाओगे तो पसीने छूट जाएंगे, ठीक है। लेकिन ये एक तप है, ये एक तपस्या है, एक ऐसी तपस्या जिसका फल मनोवांछित होने वाला है। मनोवांछित फल का मतलब ये पोस्ट की क्या क्वालिटी है, आहा मज़ा आ जाएगा आपको जान करके, ठीक है। मतलब उतने बड़े लेवल पे पहुंचना, ठीक है, मतलब एक ऐसा पोस्ट जिसकी आप मतलब बहुत समय से आप प्रतीक्षा कर रहे थे, यार इस तरीके का कुछ मिलता मेरे लाइफ में तो जीवन मतलब ऐसा लगता है कि यार सफल हो गया हो, ठीक है। माँ बाप खुश, उन्हें गर्वान्वित करोगे आप, ठीक है, खुद अच्छा फील करोगे, खुद लगेगा यार कुछ करा है मैंने अपने जीवन में, कुछ अचीव करा है। तो इसके लिए समर्पण तो चाहिए भाई, बिना समर्पण के ये पॉसिबल नहीं है, संभव नहीं है। तो ये समझ लो एक तपस्या है, एक तप है जो आपको करना पड़ेगा इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने के लिए, ठीक है। आप सभी को हो सकता है कि ये लग रहा होगा कि निशांत सर आपको आठ घंटे की एक शेड्यूल देंगे या दस घंटे की एक शेड्यूल देंगे, तो वो चीज़ें पॉसिबल नहीं है, क्योंकि हर किसी का माइंडसेट अलग होता है, हर किसी की इफ़िशियंसी अलग होती है। आप इसके अकॉर्डिंग आप खुद एक टाइम टेबल बना सकते हो कि मेरा ये प्लस पॉइंट है, मेरा ये माइनस पॉइंट है, इसके अकॉर्डिंग मुझे चलना है। मुझे दिन में पढ़ना अच्छा लगता है या रात में पढ़ना अच्छा लगता है, उसके अकॉर्डिंग मुझे चलना है। कौन सा ऐसा टाइम पीरियड है जहां मुझे कम डिस्टर्ब किया जाता है लोगों के द्वारा, उस टाइम को चूज़ करिए और उसके अकॉर्डिंग प्रिपरेशन करिए, ठीक है। बाकी Tier 1 और Tier 2 के कोर्सेज में अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो Nishant eAcademy application download कर सकते हैं या Nishant eAcademy dot com visit कर सकते हैं साइट को। इस वीडियो में यही बताना था। Thanks for watching this video and wish you good luck for your paper.